सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को, जिससे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो आपको आपके मोबाइल स्क्रीन पे मिल जाएगी।
हेलो दोस्तों, फिर से आपका स्वागत करता हूँ Tech Guruji के इस नए एपिसोड में। तो दोस्तों आज मैं टॉपिक लेके आया हूँ, वो टॉपिक है कैंसर के बारे में। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब भी किसी इंसान को कैंसर होता है, कहीं ना कहीं उस कैंसर का कुछ सिम्टम्स उसके बॉडी में दिखना चालू होता है। लेकिन जब तक ये सिम्टम्स उस इंसान को पता चलता है तब तक उसे काफ़ी लेट हो जाता है और ये कहीं ना कहीं सेकेंड या थर्ड स्टेज में पहुंच जाता है। दोस्तों आज के टाइम सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम ये होता है कि वो सिम्टम्स को पहचाना, वो उसका जो बॉडी उसे कुछ संकेत देता है कि ये ये चीज़ें चेंजेस हो रही हैं, तो ये इंसान को समझ में नहीं आता है कि ये जो सिम्टम्स हैं ये कैंसर के हैं या फिर किसी और चीज़ के। तो आज मैं दोस्तों आपको कैंसर के पहले शरीर में जो भी चेंजेस होती हैं आज मैं वो बताने वाला हूँ कि अगर आपके बॉडी में अगर ऐसे कुछ चेंजेस होते हैं तो आप थोड़ा सतर्क हो जाइए, हो सकता है कि ये कैंसर से रिलेटेड ही हो। दोस्तों सबसे पहला जो है वो है आंत में समस्या। आंत मतलब कि इंटेस्टाइन। इसमें दोस्तों इंटेस्टाइन की समस्या हो सकती है, लेकिन ये कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर किसी इंसान को अगर कैंसर से रिलेटेड अगर ऐसा कुछ प्रॉब्लम है तो उसके आंत में आए दिन प्रॉब्लम्स होते रहेंगे। अगर किसी इंसान को अगर ऐसे प्रॉब्लम्स आते हैं तो समझ जाइए कि उसको कोलन या फिर कोलेस्ट्रॉल कैंसर की शुरुआती लक्षण सामने आ रही है। और इसी के साथ में दोस्तों उसको डायरिया और अपचन जैसी समस्याएं भी सामने दिखेंगी और इसकी वजह से पेट में गैस या फिर पेट के जो समस्याएं हैं वो दिखना चालू हो जाएंगी। इसके बाद जो दूसरा जो लक्षण है वो है खून का बहना। इसमें दोस्तों लगातार खून का बहना भी एक सिम्टम्स है कैंसर का। अगर किसी इंसान को अगर कैंसर की संभावना है तो हो सकता है कि वो मल त्याग करने के टाइम खून निकले और ये भी एक कोलन कैंसर का ही एक लक्षण है। इसी के साथ में दोस्तों अगर उसको मल त्याग करने में प्रॉब्लम आती है, साथ में मूत्र के रास्ते में भी अगर खून निकलता है तो भी एक प्रोस्टेट कैंसर का एक लक्षण दिखाई देगा। दोस्तों अगर मैं महिलाओं की बात करूं तो अगर किसी महिला का पीरियड के बाद भी अगर ब्लड निकलता है तो भी उनको बहुत ध्यान देना चाहिए, क्योंकि ये भी एक सिम्टम्स हो सकता है कैंसर का। उसके बाद दोस्तों जो तीसरा सिम्टम्स है वो है रात में पसीना निकलना। दोस्तों अगर आप रात में सोते हैं अगर आपको पसीना निकलता है तो ये किसी दवा के शरीर में रिएक्शन या फिर शरीर के अंदर किसी भी इन्फेक्शन का एक सिम्टम्स है। दोस्तों इस कंडीशन में अगर आप सोते हैं और कई हफ्तों तक अगर आपको ऐसा लगता है कि रात में आपको पसीना ज़्यादा आता है और ये बंद नहीं होता तो आप डॉक्टर को ज़रूर कंसर्न कर लें, क्योंकि ये भी एक सिम्टम्स कैंसर का ही है। उसके बाद जो चौथा सिम्टम्स है बदन दर्द या फिर कमजोरी। दोस्तों आपको बता दूं कि अगर आप ज़्यादा काम करते हैं या फिर आप गलत तरीके से कहीं पे बैठे हो तो भी आपके शरीर में दर्द होता ही है।
मगर दोस्तों लगातार पीठ में दर्द होना ये एक सिम्टम्स हो सकता है कैंसर का। इसके अलावा दोस्तों कमर के आसपास की जो मांसपेशियां हैं अगर वहाँ पे भी दर्द होता है और बिना वजह ज़रूरत से ही ज़्यादा आपको थकावट लगती है तो ये भी दोस्तों एक कैंसर की शुरुआती लक्षण है। उसके बाद जो पांचवा लक्षण है वो है वजन कम होना। दोस्तों आपको बता दूं कि अगर बिना किसी कारण आपका वजन कम हो रहा हो तो ये कैंसर की शुरुआती लक्षण हो सकता है। इसमें दोस्तों भूख लगने में कमी, ज़्यादा खाना नहीं खा पाना भी एक लक्षण है। दोस्तों अगर आपका बिना किसी मेहनत से अगर आपके शरीर में पाँच से छः किलो की अगर कमी हो जा रही है तो आपको बता दूं कि ये भी एक सिम्टम्स कैंसर का है। उसके बाद छठा जो है सिम्टम्स वो है लगातार खांसी आना। आपको बता दूं कि कोल्ड फ्लू के अलावा धूम्रपान करने वालों को भी खांसी आता है, लेकिन ये कॉमन है। लेकिन दोस्तों अगर बिना किसी कारण से अगर आपको खांसी आता है तो आपको बता दूं कि ये भी एक लंग कैंसर की शुरुआत हो सकती है। अगर खांसी के साथ खून भी आता है तो आप डॉक्टर से ज़रूर कंसर्न कर लें। इसके अलावा दोस्तों गले में तकलीफ होना, खाना निगलने के टाइम परेशानी होना, तो ये भी सिम्टम्स हो सकता है। उसके बाद लास्ट एक सिम्टम्स है वो है सीने में जलन और अपचन। आपको बता दूं कि सीने में जलन या फिर अपचन ये दोनों ही आम समस्या है। आमतौर पर दोस्तों ज़्यादा खाना खाना या फिर मसालेदार खाने से भी ऐसी चीज़ें होती हैं, मगर जब ऐसा लगातार हो रहा हो तो आप समझ लीजिए कि ये आपके शरीर में कुछ अलग हो रहा है और ये एक चिंता का कारण है। तो ऐसे समय में आप डॉक्टर को ज़रूर कंसर्न कर लें, क्योंकि ये भी एक सिम्टम्स कैंसर का ही हो सकता है। दोस्तों आपको बता दूं कि जो सिम्टम्स मैंने आपको बताए हैं, अगर आप वो उन सिम्टम्स अगर ज़्यादातर अगर आपसे मैच कर रहा हो तो आप ज़रूर डॉक्टर से कंसर्न कर लें, क्योंकि हो सकता है कहीं ना कहीं ये एक कैंसर का ही सिम्टम्स हो। आपको बता दूं कि कैंसर पेशेंट को जब भी सिम्टम्स आता है तो मोस्टली उनको सेकेंड या थर्ड स्टेज में पता चलता है, क्योंकि इनिशियल स्टेज में सिम्टम्स पता नहीं चल पाते हैं तो आम पब्लिक उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाती। तो दोस्तों जस्ट ये वीडियो मैं आपके लिए बनाया था कि आप मेरे व्यूवर्स, मेरे सब्सक्राइबर अपना ख्याल रख सकें और अपने फैमिली का भी ख्याल रख सकें, जिससे उनको ऐसी चीज़ें, ऐसी बीमारियां ना हो सके और वो अच्छे से अपनी लाइफ को जीते रहें। तो दोस्तों जस्ट ये इन्फॉर्मेशन लाया था मैं आपके लिए। इसी तरीके से मैं और भी वीडियोस लेके आऊँगा जिससे मैं आपकी और भी हेल्प कर सकूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो ज़रूर शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।